हेलो यूट्यूब फैमिली, welcome है आपका मेरे चैनल में। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। फिर से आ गई हूँ बहुत ही यूजफुल टिप्स लेकर जो हमारे घर के, हमारे किचन के काम को आसान बना देगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना तो बनता है। फ्रेंड्स, हम लेडीज़ को प्याज छीलना बहुत ही ज़्यादा झंझट लगता है, वो इसलिए क्योंकि ये प्याज हमें रुला देती है। जब हम इसको काटने के लिए बैठते हैं तो बहुत ही ज़्यादा इसमें से झल आती है। तो ऐसा हम क्या करें जो इसमें से बिल्कुल भी झल ना आए और हमारी आंखों में आंसू ना आए। तो फ्रेंड्स, जब भी आप प्याज काटने के लिए बैठे उससे पहले बस एक ये छोटा सा काम कर लीजिएगा, इसको फ्रीजर में पाँच मिनट के लिए रख दीजिएगा और यकीन मानिएगा जब आप इसको फ्रीजर में से निकाल कर काटेंगे तो बिल्कुल भी आपको झल नहीं आएगी। बड़ी ही आसानी से आप इसको काट सकते हैं, छील सकते हैं, तो आपकी आंखों में पानी बिल्कुल नहीं आने वाला है। तो है ना बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप, आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अगली यूज़फुल टिप देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जब हम पराठे बनाने के लिए आलू उबालते हैं तो फ्रेंड्स इसके जो छिलके होते हैं इनको छीलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इतने ज़्यादा गर्म होते हैं कि हम इसको हाथ से तो बिल्कुल भी नहीं छील सकते हैं। तो इतना टाइम हमारे पास नहीं रहता है कि हम इसको ठंडा होने के लिए रख दिए। तो फिर गरम-गरम आलू को क्या छिलका निकालने की बहुत ही यूज़फुल टिप आप सबके साथ शेयर करूंगी। तो देखिए, चाकू से पहले मैं इसमें दो कट लगा दूंगी, हम इनको दो पीसेस में कट कर लेंगे। बहुत ही यूज़फुल है फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और देखिए, मैंने प्लेट ले लिया और इस तरह की छन्नी जिससे कि हम पूरियाँ या पकौड़ियाँ उतारते हैं, बस हमें इसका यूज़ कर लेना है। और जो हमने आलू काटा है उसको हम इसके बीच में रख देंगे और कटोरी ले लेंगे। चाहे तो आप ग्लास का भी यूज़ कर सकते हैं। और बस इसको हल्का सा दबाना है। इससे दो फायदे होंगे, आपके आलू मैश भी हो जाएंगे और आलू में से छिलका भी निकल जाएगा। बड़ी ही आसानी से छिलका निकल जाता है, आप देख सकते हैं। तो हो गया ना हमारा घंटों का काम मिनटों में, हमें बिल्कुल भी इंतजार नहीं करना पड़ा। गर्म आलू ही हमने बड़ी ही आसानी से इसका छिलका निकाल लिया है। तो आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपको पसंद आई होगी। तो देखिए, इस तरह से सारे आलू मैं इस तरह से मैश कर लूंगी और छिलका भी निकाल लूंगी। तो बड़ी अच्छे से आपके आलू मैश हो जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अगली यूजफुल टिप देख लेते हैं। मार्केट से जब हम ब्राउन ब्रेड लाते हैं तो आपने देखा होगा इसका कुछ सील इस तरह से होती है। तो ये जो तार इस पे लगा हुआ होता है तो हम इसे ब्रेड को यूज़ करने के बाद फेंक देते हैं। तो इसको फेंकने की तो गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा, इसका इतना अच्छा यूज़ होता है कि इसको देखने के बाद आप फिर कभी नहीं इस तार को फेंकेंगे। तो फिलहाल के लिए मैं अभी इसे निकाल देती हूँ और मैं इसका क्या यूज़ में लेती हूँ मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने तार निकाल लिया है। इससे अलग मैंने और भी तार रखे हुए हैं क्योंकि मैं काफ़ी चीज़ों में इसका यूज़ लेती हूँ। अगर कोई सामान बच जाता है किचन में सूखा तो मैं पिन्नी में भी इस तरह से सील करके इस तार का यूज़ कर लेती हूँ। फिलहाल के लिए मैं आपको बताऊंगी कि देखिए, अगर हम कहीं बाहर जा रहे हैं और हमें इसको फोल्ड करना होता है तो आप तार बार बार खुल जाता है चार्जर का। तो अगर आप इस तरह से फोल्ड करके ले जाएंगे और इसको इसमें आप यूज़ में ले सकते हैं। तो तार बिल्कुल भी नहीं खुलेगा चार्जर का और आपका बहुत ही अच्छे से पैक हो गया है ये चार्जर। तो आप इसको इस तरह से घर में भी रख सकते हैं या बाहर जा रहे हैं वहाँ पे भी लेकर जा सकते हैं। तो इसका इतना अच्छा यूज़ है, तो आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो चलिए फ्रेंड्स अगली यूज़फुल टिप देख लेते हैं, आलू से ही रिलेटेड है। फ्रेंड्स जब हम मार्केट से आलू लेके आते हैं तो गलती से कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि आलू मीठे आ जाते हैं और इससे सारी सब्जी खराब हो जाती है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, मीठी सब्जी हो जाती है। तो ऐसे में हम क्या करें जिससे कि हमारे जो आलू का मीठापन है वो निकल जाए। फिलहाल हम इसको पहले कट कर लेते हैं जिस पीसेस में हमें इसको काटना है। तो देखिए मैंने आलू कट कर लिए हैं जितने मुझे चाहिए। मैंने ले लिया है एक बाउल में पानी और ये सारे आलू मैं इसमें डाल दूंगी। और आलू डालने के बाद इस पानी में हमें एक चम्मच भरकर डाल देना है नमक। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर हम इसको पानी में नमक डालकर आलू को इस तरह से रखते हैं, मीठे आलू को आधे घंटे के लिए, तो यकीन मानिएगा जितना भी आलू का मीठापन है वो चला जाएगा और आपकी सब्ज़ी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाली है। तो आप इस तरह से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अगर आपके आलू मीठे आ गए हैं तो इस टिप से आप आलू को सही कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपको पसंद आई होगी। कौन सी टिप आपको ज़्यादा बेहतर लगी कमेंट बॉक्स में मेरे से ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसी ही UsefulTips आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ। अपनी फ्रेंड और फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.